ला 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 अस्तामलीकुम स्टुडेंट्स, हाव आर यू, I hope you are all fine and enjoying good health. My name is Sumaira Farooq and I am your computer science teacher. Let's start today's lecture. स्टुडेंट्स, I hope आप समर वोकेशन्स जो हैं, enjoy कर रहे होंगे और स्टुडेंट्स, जो समर वोकेशन्स में आपको, जो समर पैक दिये गए हैं, वो उनको भी आपने साथ-साथ अपने समर वोकेशन्स में सॉल्व करना है, ठीक है स्टुडेंट्स, आज की वीडियो स्टुडेंट्स करते हैं, स्टुडेंट्स, फर्स पेज है, कॉम्प्यूटर साइंस का, मैच दा कीश विद दियर डिस्क्रिप्शन्, यह आपको डिस्क्रिप्शन दी गई है, ठीक है, और यह कीश दी गई है, इनको आपने डिस्क्रिप्शन को मैच करते हुए, इस ब्लॉक में फिल करना है, ओके इस पेज को, नेक्स दाइट पर स्टुडेंट मैंने सॉल किया हुआ है, यहां से देखकर इसको सॉल कर लेना है, ठीक है, 1 तो 10 मैंने इनके आंसरs जो है, वो किईच के राइट किये हैं, आपने फिल करने हैं, ओके स्टुडेंट्स, नेक्स पेज है, अएक्टिविटी ट इसमें students आपने input, output, storage and processing device की definition राइट करनी है ठीक है Next slide देखे Input device यहाँ से students input device allows us to communicate with their computer यह आपने usage लिखना है और mouse, keyboard, webcam, scanner यह example राइट कर देनी है इसी तरह output device are those that display the result of processing और इसकी example monitor and speaker यह examples आपने राइट कर देनी है यह देखें students, usage and example पहले आपने input की जो मैंने definition आपको बताई है output की definition वो यहाँ पे आपने लिखनी है और example वाली line में examples राइट कर देनी है ठीक है इसी तरह आप students storage device and processing device की definition जो है next slide पर है आपने वहाँ से देकर इसको fill कर लेना है ठीक है यह देखें यह processing device और storage device की examples and definitions है processing device are the components responsible for the processing of information within the computer system ठीक है और इसकी processing device की और storage devices की ठीक है और यह example है processing devices की and storage device की examples यह नेक्स स्लाइड देखें activity number three students यह आपको fill in the blanks दी गई है इनको आपने solve करना है ठीक है यह a to o तक आपको fill in the blanks हैं इनको इनके answers आपने राइट करने हैं ठीक है नेक्स स्लाइड देखें यह a to o तक आपको जो answers है मैंने राइट कर दी हैं आपने match करके यहां से देखकर अपना जो required answer है वो fill कर लेंगा ठीक है students I hope आपको वीडियो की समझ आई होगी अगर आपको किसी भी question की समझ नहीं आई तो comment करें message करें ठीक है मैं दुबारा आपको explain करूंगी और next video में इंशाला मिलेंगे अ लाफीज आपनी दुनिया को रंदो